हेलो फ्रेंड्स, मैं समिता आपका स्वागत करती हूँ मेरे अपने चैनल पर। फ्रेंड, मैं आज आपके साथ boat neck design शेयर कर रही हूँ। इसके लिए फोल्ड को अपनी तरफ करते हुए कपड़े को रखते हैं और सबसे पहले हम कपड़े को सीधा करते हैं। तैयार लेंथ मेरी 13 इंच है तो 1 इंच बढ़ा कर लेते हैं। आपकी जो भी लेंथ हो उससे 1 इंच बढ़ा कर ही लीजिएगा। और boat neck के हिसाब से शोल्डर आएगा मेरा 6.5 इंच और आर्महोल आएगा मेरा 6.5 इंच और चेस्ट आएगा 32 के हिसाब से 8 इंच, 1.5 इंच मार्जिन का। आप चाहे तो 2 इंच की मार्जिन रख सकते हैं। और 1 इंच पर आर्म होल की गोलाई देते हैं हल्के हाथों से। वेस्ट में आएगा मेरा 7 इंच, 1 इंच बैक पार्ट की प्लेट के लिए और 1.5 इंच मार्जिन का। आप चाहे तो 2 इंच की मार्जिन भी रख सकते हैं। ये मेरी बैक पार्ट की मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब इसकी कटिंग करते हैं और मेन फैब्रिक पर एज it is इसकी कटिंग करते हैं। मेन फैब्रिक कट करते वक्त हाफ इंच बढ़ाकर ही कट कर लीजिएगा। मेरी मेन फैब्रिक पर कटिंग हो चुकी है। अब मेन फैब्रिक कर रॉन्ग साइड पर अस्तर को रखते हुए पूरे राउंड की सिलाई लगा लेते हैं। कपड़े को थोड़ा हाथ से प्रेस करते जाइएगा और सिलाई लगाते जाइएगा ताकि अंदर की तरफ करिया क्रीज ना रहे, इसका ध्यान रखें। ये मेन फैब्रिक का अस्तर मेरा अटैच हो चुका है। अब बचे हुए फैब्रिक को सिलाई के बराबर से हम कट करते हैं। कटिंग मेरी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम boat neck की मार्किंग करेंगे। कपड़े को फोल्ड करते हैं अस्तर की तरफ से और इसकी मार्किंग करते हैं। नेक फीट में रख रही हूँ मैं 3 इंच और लेंथ में रख रही हूँ मैं 3.5 इंच और विड्थ में भी 3.5 इंच रख रही हूँ और boat neck का शेप देते हैं। 1.5 इंच का डिस्टेंस रखते हुए लेंथ तैयार, पूरी लेंथ मेरी 10.5 इंच आ रही है और विड्थ में रख रही हूँ मैं 3.5 इंच। नीचे भी ऐसा बॉक्स तैयार कर लेते हैं और नेक का शेप देते हैं। ऊपर से राउंड में नेक का शेप देते हैं और उसको पेपर पेस्टिंग पर ट्रेस करते हैं। थोड़ा हाथ से डार्क करते करते हुए उसको ट्रेस करेंगे और पेपर पेस्टिंग उसी हिसाब से हम कट करेंगे। और उसको अस्तर के कपड़े पर रखते हुए पूरे राउंड में हम गोलाई में सिलाई लगा लेते हैं।
अब फैब्रिक को फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में हम सिलाई लगाते हैं और बचे हुए फैब्रिक को कट कर लेते हैं। पेपर पेस्टिंग हमारी तैयार हो चुकी है। अब मेन फैब्रिक पर रखते हुए इसका सेंटर मार्क निकालते हैं और मेन फैब्रिक पर रखते हुए राइट साइड पर रखेंगे और मेन फैब्रिक का ही सेंटर मार्क निकालते हैं ताकि हमारी डिज़ाइन इधर उधर ना हो जाए, इसका ध्यान रखना है। और ऊपर के boat neck को छोड़ते हुए हमें ये डिज़ाइन अटैच करनी है। उसको नेक हमारा इधर उधर हिले ना, इसके लिए हम टच पिन लगाते हैं और सिलाई से अटैच करते हैं। पूरे राउंड में हमने जो डिज़ाइन निकाली थी उसी हिसाब से सिलाई कर लेनी है। सिलाई मेरी कंप्लीट हो चुकी है। अब इसको एक पैर का मार्जिन रखते हुए इसको कट करते हैं। पूरे राउंड में सावधानी से कट करने हैं ताकि सिलाई ना कटे। अब पूरे राउंड में छोटे छोटे कट्स लगाते हैं। सबसे पहले हम कॉर्नर के कट लगा लेते हैं और पूरे राउंड में छोटे छोटे कट्स लगाते हुए सिलाई ना कटे इसका ध्यान रखें। अब हम नेक को पलटाते हैं, रॉन्ग साइड पर लेके जाते हैं। अब इसको एक रफ स्टिच लगाकर बिठा लेंगे। आप चाहे तो प्रेस लगा कर ये नेक को अच्छी तरह बिठा सकते हैं। मैं रफ स्टिच ही लगा रही हूँ, बाद में स्टिच मैं निकाल लूँगी। बहुत ही आसान है ये नेक बनाना, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब ऊपर का नेक तैयार करते हैं हम। ऊपर का रख रही हूँ मैं विड्थ में 3.5 इंच और लेंथ में भी 3.5 इंच। boat neck का शेप देते हुए उसको हम सबसे पहले सिलाई से अटैच कर लेते हैं। बाद में एक पैर का मार्जिन रखते हुए उसको कट करेंगे और उरेब में पट्टी लेते हुए उसकी तुरपाई का गला तैयार करेंगे। आप चाहे तो पेपर पेस्टिंग का ही गला रेडी कर सकते हैं। मैं तुरपाई के पट्टी से ही कर रही हूँ, आप चाहे तो पेपर पेस्टिंग से कर सकते हैं। अब इसको भी छोटे छोटे कट्स लगाते हैं, सिलाई ना कटे इसका ध्यान रखें। अब पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से एक सिलाई लगाते हैं। अब पट्टी को फोल्ड करते हुए एक फिनिशिंग की सिलाई देते हैं। अब पूरे पट्टी को पलटाते हुए एक रफ स्टिच लगा लेंगे। बाद में हम तुरपाई करते हुए ये रफ स्टिच निकाल लेंगे। ये हमारा नेक रेडी हो चुका है। अब इसको बैक प्लेट देते हैं। एक इंच का मार्जिन कवर करते हुए प्लेट देनी है हमें।
और कमर पट्टी जॉइन कर लेते हैं। कमर पट्टी हमेशा सीधे पट्टी में ही जॉइन करनी है। अब पट्टी को भी छोटे छोटे कट्स लगाते हुए पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से एक सिलाई लगाते हैं और पट्टी को फोल्ड करते हुए एक सिलाई देते हैं। ये मेरी कमर पट्टी की सिलाई कर कंप्लीट हो चुकी है। अब पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए एक रफ स्टिच लगा देंगे, बाद में हम इसको निकाल लेंगे। ये नेक मेरा रेडी हो चुका है बैक पार्ट। अब इसको हम बटरफ्लाई जैसे फ्लावर बनाएंगे, बटरफ्लाई बनाएंगे और उसको लगाएंगे। उसके लिए मैं एक सर्कल में कट कर रही हूँ, 3.5 इंच का सर्कल कट कर रही हूँ। उसके लिए फोल्ड करके सर्कल तैयार हो गया है और मेन फैब्रिक पर रखते हुए उसको रॉन्ग साइड में रखेंगे और उसके पूरे राउंड में हम सिलाई कर लेते हैं। अब इसको भी पूरे राउंड में छोटे छोटे कट्स लगाते हैं, सिलाई ना कटे इसका ध्यान रखें। अब अस्तर के फैब्रिक को हम सेंटर से कट करते हैं और इसको पलटा लेते हैं। कोई नोकीले चीज़ों से आप पलटा सकते हैं इसको, कॉर्नर अच्छे से निकाल लीजिएगा। ये पलट गया है मेरा फैब्रिक। अब कोई नोकीले चीज़ों से इसके कॉर्नर अच्छे से बिठा लीजिए। आप चाहे तो प्रेस से भी इसको अच्छे से बिठा सकते हैं। अब फ्लावर को, बटरफ्लाई को पट्टी लगाते हैं। इसके लिए मैंने ली है पट्टी लेंथ में 7 इंच और विड्थ में ली है पट्टी 3.5 इंच। इसी में इसे फोल्ड करते हुए कैसे तिरछे में सिलाई करते हुए उसको पलटाते हैं और इसको थोड़ा प्रेस से प्रेस करते हैं। अब वो सर्कल का राउंड निकालते हुए उसको सुई धागे से अच्छे से सेंटर से स्टिच कर लेते हैं और अच्छे से हम धागे से बांध लेते हैं। अब उसको सेंटर से थोड़ा फिनिशिंग के लिए एक पट्टी तैयार करते हैं और उसको सेंटर में जॉइन कर लेते हैं। आप चाहे तो हाथ से ये बना सकते हैं, मैं मशीन से ही अटैच कर रही हूँ।
अब उसको कट करते हैं और वो सेंटर की पट्टी हम पलटा लेते हैं ताकि हमारी सिलाई जो हमने दी थी वो अंदर की तरफ चली जाए। इसके लिए हम इसको अच्छी तरह से पलटा लेते हैं। ये हमारा फ्लावर तैयार हो गया है। अब उसको सेंटर में फिनिशिंग के लिए ये दो पट्टी लगाएंगे, एक छोटी या बड़ी, एक छोटी बड़ी अच्छी दिखती है, छोटी बड़ी लगाएंगे और उसका सेंटर मार्क निकालते हुए सेंटर से ही अटैच करेंगे बराबर से। ये पट्टी मेरी अटैच हो चुकी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा है? अगर आप पहली बार मेरे वीडियो पर आए हैं तो, पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।